स्वामी जी, अब एक परेशानी और है जो बच्चों के साथ साथ उनके माँ बाप को भी परेशान कर रही है। अब बच्चे को तकलीफ होगी तो जाहिर सी बात है कि माँ बाप भी परेशान होंगे ही। बच्चों में lazy eye और squint की समस्या काफी बढ़ गई है और उसके लिए क्या यौगिक एक्सरसाइजेज हैं जिसे करने से ये सारी समस्याएं बच्चों में अगर हैं भी तो दूर हो जाएंगी?
हाँ, ये आपने बहुत अच्छा पूछा। ये जो आंखों में squint है या लेजी आइज है ना, इसके लिए फिर एक आंख के ऊपर बच्चों को पट्टी बंधवाते हैं, फिर उसका आंख को, अब ये आदमी चाहे लेजी हो जाए चाहे आंख लेजी हो जाए, ये तो स्वभाव है अपने शरीर का, अपनी इंद्रियों का, अपने मन का, आहार का, विचार का, वाणी का, व्यवहार का, बोलने का भी हमारा जैसा हम बार बार बोलते हैं वैसे ही स्वभाव हो जाता है। तो आंखों का भी आलसी होने का ये प्रमाद बहुत बड़ा शत्रु है। तो उसके लिए एक तो ये आंखों का ये जो गोल गोल घुमाने वाला अभ्यास था ये करे, उसके लिए शीर्षासन सर्वांगासन करे, उसके लिए आई ग्रिट ले, ये सब करते करते उनको फिर जिस जो आंख लेजी है उससे दूसरी, अब जैसे दाएं आंख लेजी है तो बाएं आंख के ऊपर पूरा ऐसे एक टेप लगा देते हैं और दाएं आंख से पढ़, पढ़ने के लिए बोलते हैं। तो धीरे धीरे पहले मोटे, फिर उससे छोटे, फिर उससे छोटे, धीरे धीरे ऐसे अक्षर पढ़ने का भी अभ्यास करवाते हैं। और आँख के लिए ये जो पॉइंट है ना, हाथों में और पैरों में दोनों ही जगह ये पॉइंट ज़रूर दबाना चाहिए ऐसे हमने। और ये बच्चों का बहुत जल्दी रिकवर हो जाता है, बड़े होने पर दिक्कत आती है। इसलिए squint आइज हो, lazy eyes हो तो बचपन में ही देख लेंगे तो जल्दी उनको उभार पाएंगे। और उन बच्चों को गाजर का और अब आंवले का, गाजर, आंवला, चुकंदर, धनिया, पालक, इनका जूस उन बच्चों को रोज़ पिलाया करें, जो आज हम अंत में एक बड़ी रेसिपी आंखों के लिए बताने वाले हैं। तो ये lazy eye वाली प्रॉब्लम भी नहीं रहेगी और ये बच्चों को आगे बढ़, बड़े होने के बाद काफ़ी प्रॉब्लमेटिक होती है, तो एक बड़ी समस्या का समाधान हो गया।
ये ये शब्द जो है ना स्वामी जी, लेजी, ये जो शब्द है स्वामी जी लेजी ना, ना इस तरह के आदमी अच्छे होते हैं और आंखों के लिए तो जाहिर सी बात है परेशानी है ही है। बहरहाल स्वामी जी, अच्छा ये जो lazy eye है या squint जो भैंगापन जिसको कहते हैं आम जबान में, ये हो कैसे जाता है और क्या ठंडक लगने से भी क्या बच्चों में ये परेशानी हो सकती है, तो फिर उनको कैसे बचाएं?
हाँ, ये छोटे बच्चों को होता क्या है, ये आप तो बड़े गंभीर गंभीर प्रश्न कर लेते हैं हंसी मजाक में। ये होता क्यों है? ये जैसे मैं अभी थोड़ी देर पहले, पहले कह रहा था, आंखों की समस्या का एक बड़ा कारण कफ भी है। तो कफ के लिए बच्चों को इसलिए बचपन में ही हल्दी, अदरक, तुलसी, शहद थोड़ा थोड़ा पिलाते हैं, उससे उनको ये प्रॉब्लम नहीं होती। कफ कोल्ड होने से lazy eye की समस्या।